हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani ग्रुप की और इस हेडलाइन को आप देख सकते हैं, adani ग्रुप करेगा इस कारोबार में एंट्री। कौन सा है वो कारोबार वो हम जानेंगे, और टाटा को मिलेगी टक्कर, जानिए क्या है डिटेल। तो ऐसी ही जानकारी के लिए अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ज़्यादातर हम हिंदी भाषा का चयन करते हैं ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। साथ साथ अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो आपको बता दें कि डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, वो भी ज़रूर देखा करें। दो दिन पहले ये कल्पतरु प्रोजेक्ट का जो है स्टॉक शेयर किया था, आज इसके अंदर अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली, पाँच परसेंट ऊपर बंद रहा, वो भी गिरावट वाले मार्केट में, और इसने हाई तो इससे भी ऊपर बनाया था साढ़े ग्यारह सौ के ऊपर। देखिए कुछ शेयर्स के अंदर तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस को देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। आज भी रात को हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे, वो भी आप चाहे तो देख सकते हैं, और हमारे प्रीवियस वीडियो भी जरूर देखें और सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर भी ज़रूर करें। चलिए आगे देखते हैं। तो इस रिपोर्ट की आप जो है तारीख और टाइम भी इसका देख सकते हैं। यहाँ पर अभी देखें तो बताया जा रहा है कि चिप बनाने वाली ग्लोबल कंपनी क्वालकॉम की भारत की योजनाओं को लेकर अरबपति गौतम adani उत्साहित है। दरअसल गौतम adani ने क्वालकॉम के सीईओ क्रिस्टियानो एमोन से मुलाकात की और इस मुलाकात की तस्वीर अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स यानी कि जिसे जो पहले ट्विटर था उसका नाम, और उसके ऊपर जो है पोस्ट करते हुए गौतम adani ने कहा कि क्वालकॉम भारत की क्षमता और देश में मौजूद अवसरों के प्रति, और यहाँ पर ये कट रहा है इसलिए आगे देख लेते हैं, तो मौजूद देश में मौजूद अवसरों के प्रति प्रतिबद्ध है। गौतम adani के इस पोस्ट से अब ये कयास लगने लगे हैं कि गौत adani समूह चिप कारोबार में संभावनाएं तलाश रहा है। चिप कारोबार यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको। आगे देखते हैं कि क्या कहा गौतम adani ने। इस पॉइंट को देख लेते हैं कि गौतम adani ने अपने पोस्ट में कहा कि क्वालकॉम के सीईओ क्रिस्टियानो एमोन और अन्य अधिकारियों के साथ मुलाकात शानदार रही। दुनिया भर के अलग-अलग मार्केट में मौजूद सेमीकंडक्टर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई और मोबिलिटी समेत अन्य चीज़ों के बारे में उनके दृष्टिकोण को सुनना और जानना बेहद खास रहा। भारत की क्षमता और अवसरों के प्रति प्रतिबद्धता और योजनाओं के बारे में जानकर उत्साहित हूँ। भारत में शुरुआती चरण में इंडस्ट्रीज, इस पॉइंट को यहाँ पर देख लेते हैं कि बता दें कि भारत का सेमीकंडक्टर उद्योग अपने शुरुआती चरण में है। भारत में स्थानीय और विदेशी कंपनियां इस मार्केट पर नज़र रख रही है। अमेरिकी चिप निर्माता कंपनी माइक्रोन गुजरात के साणंद में भारत का पहला high end semiconductor manufacturing plant बना रही है। माइक्रोन टेक्नोलॉजी साणंद में असेंबली, टेस्ट, मार्किंग और पैकेजिंग फैसिलिटी स्थापित करने के लिए ढाई बिलियन यानी कि बाईस हज़ार और पाँच सौ करोड़ का निवेश कर रही है। यह प्लांट 2024 के अंत तक चालू होने वाला है। सरकार का भी फोकस, तो केंद्र सरकार का भी इस इंडस्ट्रीज पर फोकस है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत में सेमीकंडक्टर्स और डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम के विकास के तहत तीन और सेमीकंडक्टर इकाइयों की स्थापना को मंजूरी दे दी। दो इकाइयाँ गुजरात में होगी और एक असम में शुरू होने वाली है। इन सभी का निर्माण सौ दिनों में, सौ दिनों के भीतर शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है। और आखिर में देख लेते हैं कि टाटा समूह भी सक्रिय, तो सेमीकंडक्टर कारोबार में टाटा समूह सक्रिय है। टाटा समूह गुजरात और असम में सेमीकंडक्टर प्लांट्स लगाएगा और इन प्लांट्स की कॉस्ट एक पॉइंट छब्बीस लाख करोड़ रुपए होगी। गुजरात के धोलेरा में टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ताइवान की company power chip semiconductor manufacturing corporation corp के साथ मिलकर एक सेमीकंडक्टर फैब बन, प्लांट लगाएगी। और इसके अलावा Tata semiconductor assembly and test private limited Assam में चिप असेंबली और टेस्टिंग यूनिट लगाएगी। तो ये जो इसकी पूरी की पूरी रिपोर्ट है और इससे मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये होता है तो लंबे समय में जो है अदानी ग्रुप को फ़ायदा हो सकता है। वैसे इसके ऊपर कुछ और अपडेट आएगी तो वो भी हम जो है ज़रूर शेयर करेंगे। तब तक के लिए अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो शेयर मार्केट की ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर भी जरूर करें और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.